Hello engineers, welcome to the next session. इस सेशन से हम लोग एक्सरसाइजेस स्टार्ट करेंगे और इस सेशन में भी हम लोग तीन एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे। ओके, एक तो ये हो गया, दूसरा ये है, तीसरा ये है। तो चलिए फिर एक्सरसाइज नंबर वन से हम लोग शुरू करेंगे। बिल्कुल सिंपल सा है, आप देख सकते हो। इसमें भी थोड़ा सा ड्राइंग हमारा फेंट है, बट you don't worry, मैं आपको समझाऊंगा। ठीक, यहाँ पे देख सकते हो दिस इज द ड्राइंग। ये हमारा 365 है, ये 150 है, ये 50, ये 60, ये 25, ये 60। ओके, तो चलिए फिर शुरू करेंगे। यहाँ से मैं नया फाइल लेता हूँ। उससे पहले मैं करता हूँ सेलेक्ट वर्किंग डायरेक्टरी, और मैंने डेस्कटॉप में Creo tutorials नाम का एक फोल्डर बनाया हुआ है, आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए ताकि जो भी मैं फाइल्स बनाऊं वो इसी फोल्डर में सेव हो। ओके, न्यू में जाता हूं पार्ट, और यहां पर ट्यूटोरियल नंबर वन नहीं, यहां पर ट्यूटोरियल नंबर फोर होगा हमारा। ठीक है, तो यहां से हम क्या करते हैं, ट्यूटोरियल अंडरस्कोर फोर इंच में रहने देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में हम लोग उसको चेंज भी कर सकते हैं, तो बार बार यहां से जाना टाइम वेस्ट है। आप ओके कर दीजिए। कुछ बेसिक सेटिंग्स कर लेना जरूरी है, आप चाहें तो परमानेंटली सेटिंग भी कर सकते हैं, वो भी बताऊंगा आपको, यू डोंट वरी, आगे आपको सब पता चलेगा। यहां से मैं ट्राइमेट्रिक के जगह पर आइसोमेट्रिक ले लेता हूं। स्केचर में जाने के बाद ये सारे ऑन रखने हैं, लॉक मॉडिफाइड डायमेंशन, ये सारी चीज़ें चेक कर लीजिए एक बार। Make the sketching plane parallel to the screen, और यहाँ पे रख के स्क्रॉल कीजिए तो आपको ये सब दिखाई देगा। मैं यहाँ पर तीन डाल देता हूँ एंड देन ओके। कलर वगैरह एज इट इज रहने देते हैं बाय डिफॉल्ट, ग्रे कलर। शुरुआत करेंगे चलिए, तो इसको हम यहाँ से अगेन फ्रंट प्लेन को सिलेक्ट करूंगा, इसको सेलेक्ट किया और एस प्रेस कीजिए, या तो फिर डायरेक्ट एक्सट्रूजन भी ले सकते हो। तो मैं यहाँ स्केच लेता हूं और यहाँ पर भी हमें कोई सेंटर लाइन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो मैं ऐसे ही शुरू कर देता हूं। सी, ये देखिए, मैं दो लाइन लूंगा ऐसा ऐसा करके, यहाँ से आर्क लूंगा। शुरुआत किया इधर से ऐसा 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 ऐसा, ठीक है, मिडिल माउस, और यहां से आप ये वाला आर्क ले लो, मिडिल माउस। सी आ चुका। अभी डायमेंशन डालते हैं, ये मेरा 365 है, डबल क्लिक करेंगे 365, ओके।
टोटल हाइट 150, तो यहाँ से टोटल हाइट मुझे इसका इस्तेमाल करना होगा 150। मिडिल माउस वैल्यू डालिए। इसका रेडियस दिया हुआ है 60 का, मैं यहाँ पर डबल क्लिक करूंगा 60, और इसका टोटल है 50 का, सॉरी 60 का, तो यहाँ पर भी मैं डबल क्लिक करके 60 कर देता हूँ, मिडिल माउस। और जितने भी लॉक डायमेंशन है मेरे आ, डार्क रेड में आ रहा है, आप चाहो तो यहाँ से प्लेन को ऑफ कर सकते हो, और यहाँ से हम लोग सॉरी यहाँ से आ, ये जो है हमारा कंस्ट्रेंट्स को ऑफ कर देता हूँ। अगला क्या है, यहाँ पर एक सर्कल लेना है 50 डायमीटर का, ये लिया सर्कल, सेंटर, मिडिल माउस, ठीक है। यहाँ से आपको कर देना है 50 डायमीटर, डबल क्लिक कीजिए 50, ओके। Now what, ये देखिए मेरा 25 रेडियस का फिलेट है, तो यहाँ से जाइए, ये है मेरा फिलेट, इसको सेलेक्ट करता हूँ और इसको, तो देखिए यहाँ पर ये डायमेंशन मेरा वीक में हो गया। तो ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए, लाइन का डायमेंशन मत डालिए, डायमेंशन में जाके इस लाइन को सिलेक्ट कीजिए और देन इसको सिलेक्ट कीजिए, देन मिडिल माउस कीजिए, तब ये परफेक्ट आएगा, समझे। और उसके बाद ये देख लीजिए मेरा 25 का रेडियस है, आप यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए और 25 डाल दीजिए, और इस तरह से ये हमारा टोटल हो चुका। सी कहीं से भी हमारा हिल नहीं रहा है, कुछ भी नहीं हिल रहा। ओके, ये मेरा हिल रहा है क्योंकि ये मेरा एडिट नहीं हुआ। आप इसको फिर से डबल क्लिक करके 60 डाल दो, अब जाके ये मेरा परफेक्ट हुआ। लॉक नहीं हुआ था, स्ट्रॉन्ग में कन्वर्ट हुआ था बट लॉक नहीं हुआ था। लॉक नहीं करोगे तो फिर ये हिलेगा, ठीक है। तो वैल्यू एडिट करोगे, मॉडिफाई करोगे तो जाके एडिट हो जाता है वो। तो ये हमारा प्रोफाइल तो बन गया सर जी, है ना। अब बस आपको यहाँ से ओके कर देना है, मिडिल माउस करके रोटेट करना है, एक्सट्रूड लेना है, और कितना वैल्यू यहाँ पर दिख रहा है ले लेते हैं, जितना मन करे उतना, 200 के आसपास। एंड देन यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है और ये रहा मेरा सिमेट्रिक से ओके। सी ये हमारा डिफॉल्ट कलर आ चुका है। अगर आप इसका कलर वगैरह चेंज करना चाहते हैं डेफिनेटली आप कर सकते हो। मैं पहले शेडिंग विथ एजेस कर देता हूं और यहाँ से आउटो राउंड कर लेता हूं। यहाँ पे मैं 1 का ले लेता हूं या तो फिर 2 का ले लो, क्योंकि डायमेंशन काफ़ी ज़्यादा है। आप इसको ओके कीजिए। ये कोई कंपलसरी स्टेप नहीं है, बस मैं बता रहा हूँ कि कोई भी ऑब्जेक्ट का शार्प एज नहीं होता है 100%, ठीक है। तो इसलिए हम राउंड कर देते हैं। कलर वगैरह डालना है तो आप यहाँ व्यू में जाइए और यहाँ से आपको जो कलर लगता है अप्लाई कीजिए, आपकी मर्जी है। मैं ग्रीन कर लेता हूँ, tutorial number 4, then okay. See shading with reflection कर लेते हैं। सी कुछ इस तरह से दिखेगा, बिल्कुल टॉयज जैसा लग रहा है, तो आपकी मर्जी है, आप यहाँ से डार्क करना चाहते हैं तो कर सकते हैं।
यहाँ से जाइए और मैं इधर जाता हूँ, इसका कलर मैं थोड़ा डार्क कर देता हूँ, सी इस तरह का। तो आप कंट्रोल कर सकते हो, हर एक चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो। ओके ओके, सी ठीक ना। यहाँ से आप ऐसे भी रखना चाहो तो रखिए, आपकी मर्जी। आप चाहो तो यहाँ से भी चेक कर सकते हो, इसके बारे में मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। अगर मैं डिस्टेंस लेता हूँ, इस फेस को सेलेक्ट किया, कंट्रोल और इस फेस को सेलेक्ट किया, ये देखिए 365 इंच। अगर आपको ये एमएम में चेक करना है तो ये प्लस साइन पे आपको क्लिक करना होगा और इस पे भी प्लस साइन पे क्लिक कीजिए और ये जो है ना ये वाला, इस पे क्लिक कीजिए, ये डायलॉग बॉक्स आएगा। यहाँ से आप इंच को हटा के एमएम कर दो और ओके कर दो, तो ये देखिए मेरा एमएम में दिखा रहा है। और एग्जैक्टली आपको 365 mm देखना है तो उसका जो है तरीका अलग है, अभी मैं बताता हूँ। फाइल, आपको प्रिपेयर में जाना होगा, उसके बाद मॉडल प्रॉपर्टी में जाना होगा और यहां से देखिए इसको चेंज कीजिए। और अभी क्या करना होगा, सो देखिए मैं यहां पर मिलीमीटर सेलेक्ट करता हूं, सेट करूंगा, यहां से ये ले लेता हूं, interpret dimension for example 1 inch become 1 mm। Okay, अब जरा चेक करते हैं, इसको क्लोज करेंगे। अभी हम चेक करेंगे तो इसका जो आएगा वैल्यू, ये मैं डिस्टेंस लेता हूं, इसको सेलेक्ट कीजिए, कंट्रोल और इसको सेलेक्ट कीजिए, सी यहाँ पर 365 mm आ गया। तो गलती से अगर पार्ट लेते समय mm के जगह पर आपने इंच ले लिया है तो हम बाद में इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, सो don't worry, ठीक है। चलिए, तो ये पार्ट हमारा बनके तैयार है। आप चाहो तो यहाँ से शेडिंग विथ रिफ्लेक्शन कर दो, ये थोड़ा सा ऐसा दिखेगा। अगर आपको और भी मॉडिफिकेशन चाहिए तो यहाँ से आप कर सकते हो, एवरीथिंग you have. यहाँ से आपको जो लगता है आप कीजिए, उसमें क्या है, क्लिक करेंगे एंड here we have, जैसा आपको लगता है आप ले लीजिए। टेक्सचर वगैरह भी है, बम्प्स वगैरह भी है। यहाँ से अगर मैं कास्ट लेता हूँ तो इसका अलग सा हो जाएगा। अभी ये आपको थोड़ा सा टेक्सचर जैसा दिखेगा, सी ऐसे नहीं पता चल रहा है, यहाँ पे भी नहीं पता चलेगा, लेकिन इसमें जाइएगा तो थोड़ा आपको दिखाई देगा टेक्सचर शेप में, ये देख लो, सी कैसा दिख रहा है। तो ये सारे आप ऐड कर सकते हो, ये सब आपके मर्जी है। छोटा करना है छोटा कीजिए, बड़ा करना है बड़ा कीजिए, कलर वगैरह चेंज करना है मैं चेंज कर देता हूँ ज़रा सा। मैं इधर जाता हूँ और यहाँ पर जाता हूँ, थोड़ा रेड टाइप का ले लेता हूँ, see see okay close it. ये आप टेक्सचर यहाँ पर ज़रा देख सकते हो गौर से, है ना। सो, जैसा आपको लगता है ये देख लीजिए मेरा टेक्सचर दिखाई दे रहा है। इसका स्केल भी हम लोग कम कर सकते हैं।
तो बम्प में जाएंगे, स्केल इसका थोड़ा छोटा करेंगे। सी देखिए यहाँ पर आपको हाईलाइट होता हुआ दिख रहा होगा। सी और छोटा हो गया। हाइट्स वगैरह भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। सी सो जैसा आपको चाहिए यू कैन कंट्रोल एवरीथिंग। ये सब मैंने एक प्रॉपर लेक्चर लिया हुआ है इसका। क्लोज करेंगे। सी ये देख लो, तो आपकी मर्जी है। मैं यहाँ पर इसको कर देता हूँ control S and say okay to it. ये हमारा पहला एक्सरसाइज कंप्लीट हुआ। ये है हमारा exercise number 2। सी सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है। नया file again tutorial number 5, tutorial underscore 5 enter. इसको भी हम बाय डिफॉल्ट इंच में ही रहने देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। प्लेन को हमें शो करना होगा क्योंकि स्केचिंग कैसे करेंगे फिर। इस साइड लेना है, प्लेन तो वही रहेगा। सेलेक्ट कीजिए, एस प्रेस कीजिए अपने कीबोर्ड से। यहां से मैं लाइन लेता हूं कुछ इस तरह से, ऐसा ऐसा, ठीक है। और यहां से मुझे आर्क चाहिए तो मैं इधर जाता हूं, ये वाला, या तो फिर एक काम और कर सकते हो, जैसे कि मैंने लाइन लिया यहां से ऐसा ऐसा ऐसा, राइट क्लिक कीजिए और यहीं से ही आपको आर्क मिल जाता है। राइट क्लिक करके एक सेकंड होल्ड करोगे तो आपको मिल जाएगा, तो वहां जाने की जरूरत हमें नहीं है। सी फिर लाइन चाहिए, राइट क्लिक कीजिए, यहां से लाइन लीजिए, आपका टाइम बचेगा। सी फिर यहां इसके बराबर जाता हूं, फिर आर्क चाहिए, यहां से ले लो, तो आपका समय कितना बच रहा है, मिडिल माउस। ये देखिए यहां जाने की हमें जरूरत नहीं, ये भी मैंने बताया हुआ है। ये मेरा टोटल 50 है। डायमेंशन लेता हूं, line centre point middle mouse 50, okay. ये भी मेरा 50, इसको सेलेक्ट कीजिए, इसको सेलेक्ट कीजिए, मिडिल माउस 50, ओके। अब देखिए ये मेरा 10 रेडियस, ये भी 10 का ही होगा, इक्वल इक्वल है। क्यों? क्योंकि 2 इंटू आर 10 दिया हुआ है, मतलब दो जगहों पर रेडियस सेम रहेगा, मतलब हर चीज यहां पर इक्वल इक्वल ही है, ठीक है। तो ये रेडियस में डबल क्लिक करके 10 ले लेता हूं, मिडिल माउस कर देंगे और इसको पकड़ो कंट्रोल और इसको पकड़ो, यहां से मैंने इक्वल कर दिया, तो इसका भी 10 का हो गया। अभी आप सर्कल ले लो यहां से एक, और यहां पर मैं दूसरा वाला इक्वल कर देता हूं। सी यहां पर देखिए हाईलाइट हो रहा है आपका, यहां पे आपको मिडिल माउस कर देना है और इसको जो लेना है वो 14 लेना है। सी यहां से 14 एम एम, तो ये ले लिया मैंने 14 का। 14 एम एम नहीं होगा, ये एक्चुअली इंच होगा, है ना, क्योंकि बाय डिफॉल्ट तो हमने इंच ही लिया है ना।
लेकिन हम इसमें चेंजेस कर सकते हैं कभी भी। ओके, नाउ यहाँ से एक्सट्रूड ले सकते हो। डायरेक्ट आप एक्स प्रेस करेंगे तो भी हो जाएगा। स्केच बनाया ना, स्केच आपका सेलेक्टेड है, अपने कीबोर्ड से एक्स को प्रेस कीजिए, आपका काम हो जाएगा। <laughs> तो ये क्रियो काफ़ी अपडेट होकर आया है और बड़ा मज़ा आ रहा है काम करने में, है कि नहीं? आप पुराने वर्जन्स में इतनी आसानी नहीं होती थी। सी, ये हो गया हमारा काम। अगला स्टेप, यहाँ से मैं आउटर राउंड ले लेता हूँ, दो नहीं लूँगा, 0.5 लूँगा। ओके कर देता हूँ। ये देख लीजिए सारे एजेस हमारे राउंडेड हो चुके हैं। और कलर वगैरह आप जाए डालिए इधर से कैसा चाहते हैं। यहाँ से ऐसा ले लेता हूँ, ऐसा लिया इनसे ओके। ज़्यादा मैं इसमें हैंकी पेंकी नहीं करने वाला हूँ, आप कर लेना लेकिन, ठीक है। बैकग्राउंड कलर आपको जैसा चाहिए आप ले सकते हैं, आपको पता ही है कैसे करना है। सो देखिए क्या है, मैं बार बार एक ही चीज़ क्यों बताता हूँ रिपीट करके, क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस बढ़े, है ना। प्लेन का कलर भी बदल देते हैं थोड़ा सा। आप बोलोगे क्या सर एक ही चीज़ बार बार बताते हो, क्या करें बच्चे, आपके दिमाग में जो घुसाना है। <laughs> सी, ठीक है, चलो इसको भी हम कर देते हैं कंट्रोल एस। ये मेरा ट्यूटोरियल नंबर 5 हो गया। ओके, अब मैं इसको क्लोज कर देता हूं। ये है इस सेशन का मेरा आखिरी पार्ट और ये भी बिल्कुल छोटा सा पार्ट है, तो चलिए इसकी भी शुरुआत हम करेंगे। ठीक, चलिए एक नया फाइल लेते हैं, tutorial number tutorial underscore six, enter. वही डायरेक्शन सेम सेलेक्ट कीजिए, control S, sorry control S नहीं करना है, ओनली एस करना है। अब यहां से हमें एक सेंटर लाइन की ज़रूरत है। मैं यहां से एक सेंटर लाइन ड्रॉ कर लेता हूं, मिडिल माउस, ज़रा गौर से देखिए, ये वाला लाइन मैं लूंगा। कैसे, यहां से लाइन लीजिए, यहां से मैं शुरुआत करता हूं। ये देखिए मेरा सिमेट्रिक आ गया ऑटोमेटिक। <laughs> उसके बाद मैं इधर जाता हूं, उसके बाद मैं इधर गया, उसके बाद मैं थोड़ा ऊपर जाता हूं, उसके बाद मैं ऐसे चला जाता हूं, middle mouse, middle mouse. See, इतना सारा मैंने स्केच बना लिया है। अब मुझे आधे पोर्शन को इधर मिरर कर लेना है। कैसे करेंगे, है ना, तो आप ऐसे ड्रैग कीजिए, मैं ड्रैग करके कैसे सेलेक्ट करता हूं आपको पता ही है। कंट्रोल प्रेस करके इसको और इसको भी सेलेक्ट कर लो, एंड then यहां से मिरर ले लो और इस सेंटर लाइन को सेलेक्ट कर लो। बस एक लाइन ले लेना है यहां से, middle mouse, middle mouse. So everything is looking fine. अब डायमेंशन, ये 60, ये 60, ये 120। चलिए इसका टोटल लेंथ हम डालते हैं, सेलेक्ट सेलेक्ट मिडिल माउस 120। ये अगर कलर अच्छे से नहीं दिख रहा है तो यहां से मैं बदल देता हूं।
यहाँ से मैं गया स्केचर में और इसका कलर ऐसा है ना, तो यहाँ से लॉक डायमेंशन को मैं कर देता हूँ येलो। ओके, सी अगला क्या है, सो देखिए ये मेरा 30, यहाँ पे डबल क्लिक 3030। उसके बाद ये मेरा height 15, select select middle mouse 15। उसके बाद ये 60, 1.2 पॉइंट मिडिल माउस, ये ऑलरेडी 60 का है तो हम यहाँ डालने की ज़रूरत नहीं समझते हैं, ठीक है। आप इसको डिलीट कर दो, नो प्रॉब्लम। और ये मेरा 60 डिग्री है, आप इसको सेलेक्ट कीजिए, इसको सेलेक्ट कीजिए, मिडिल माउस 60 डिग्री ये हो गया। और इसको फिर से लेंगे, ये मेरा टोटल 135 है, सेलेक्ट सेलेक्ट 135, ओके। ये मेरा 60, डबल क्लिक करेंगे, सी ये हमारा काम हो चुका। तो यहाँ पर हमें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन एक बार ज़रूर आप चेक कर लीजिएगा और रेफरेंस लाइन, रिफ-, रेफरेंस डायमेंशन ज़रूर डाल दीजिएगा ताकि हमें ये पता चल जाए बाबा ये 60 ही है, चेक करने के लिए बस, है ना। चलिए, तो आपको पता चला, ये देख लीजिए ये भी मेरा 60 का आ चुका और ये ड्राइंग भी हमारा कंप्लीट हो गया है। एंड then okay, यहाँ से आप एक्स प्रेस कर दो, मैं यहाँ पे नहीं जा रहा, देखिए इसका शॉर्टकट आपको पता चलेगा एक्स, तो ये स्केच हमारा सिलेक्टेड है और अगर नहीं है सिलेक्टेड तो आप इसको सेलेक्ट कीजिए और एक्स प्रेस कीजिए, ऑटोमेटिक देखिए मेरा एक्सट्रूजन हो जाता है। तो ये शॉर्टकट है। अब इसका थिकनेस कम ही दिख रहा है तो मैं यहाँ से सर, सरकाता हूँ थोड़ा सा, लेफ्ट माउस बटन दबा के यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए और इसको सिमेट्रिक ले लीजिए। मैं इसको 20 या 25 का ले लेता हूँ, दैट्स लुकिंग फाइन। ओके, अब एक झलक जरा डायमेंशन पे नज़र डालिएगा, मैं इसको थोड़ा सा बदल देता हूँ, कलर थोड़ा बदल दूंगा। ये इस तरह से दिख रहा है। अगर मैं इसको चेक करूंगा, यहाँ से ये डिस्टेंस लेता हूं मैं, इस फेस को सेलेक्ट किया, कंट्रोल इस फेस को सेलेक्ट किया, सी यहाँ पर एम एम दिख रहा है, इतना डिस्टेंस। इंच में चेक करना है, इंच में भी ले सकते हो, यहाँ से मैं इंच ले लेता हूँ। ये देखिए 120 इंच, जो कि यहाँ पर भी दिया हुआ है 120 इंच, लेकिन मुझे एम एम में करना है तो मैंने बताया है ना, फाइल प्रिपेयर मॉडल प्रॉपर्टी, यहाँ से यूनिट में जाके चेंज, यहाँ से आपको आ, मिलीमीटर सेलेक्ट करना है, सेट करना है, इसको सेलेक्ट करना है, देन ओके कर देना है, क्लोज कर देना है, इसको भी क्लोज कर देना है। अभी आप चेक कीजिए डिस्टेंस, तो 120 इंच के जगह पर 120 एम एम आएगा। यहाँ इंच आ रहा है क्योंकि मैंने ये जो है इंच लिया है। अभी आप एम एम करोगे तो वो एम एम आएगा। ओके, ये देख लीजिए 120 एम एम। तो ये सारे मैं बार बार रिपीट करके दिखा रहा हूँ, आप भूलो मत ये सब, ठीक है। मॉडल ऑटो और यहाँ से 0.5 सी, ये काफ़ी है। चेक कीजिए ज़रा सा, ये रहा हमारा, कुछ इस तरह से दिख रहा है। आप यहाँ से शेडिंग विथ रिफ्लेक्शन भी कर सकते हो। ओके, I hope ये तीनों ट्यूटोरियल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अभी प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। Bye bye, good day.